लोग जैसी राम मैं को ओन याद हो अभी हम अपडेट आज देने वाले हैं आपको बक्ति पत्का जो बक्ति पत्का कंस्ट्रक्शन हो रहा है जो सीधे राम जनम भूमी जाये जाता है तो इस वाले में रास्ते से और जनम भूमी का रास्त जो डिस्टंस है वो 800 मेटर है और उसकी चोड़ाई रहेगी इस रोड की जो नया बंदा है वो 14 मिटर रहेगी तो चलिए आपको दिखाते हैं तो यह जो सड़क किनारे था ही जो अन्मान गड़ी के पास में ही जो अंदर जाया जाता है जिसको भक्ति पत का नाम दिया गया है और गाइस यह सीधा आप जो आप टूट गया है पूरा पूरी तरीके से तोड़ दिया गया इस सड़ में और यह सब आप जो देख रहे हैं राम पत पे यह सब भी टूटेगा पूरा तो कुछी तरीके से माहोल है आयोदा में इस टाइम कि आप देख रहे हैं जो यह रास्ता सिध्या हनमांगड़ी और आपको कनक भौन और जनम भूमी ले जाए जाता है और यह दिखेंगे और इस साइड का कंसक्शन जो अभी अपडेट रहा है जो प्रिजन टाइम में जो चल लाए काम भक्ति पत्का तो यहां भे जो बिल् बहुत सारे तूट गए हैं आगे से अब यह सब बिल्डिंगे पीछे चले गई है 14 मिटर यह जो चोड़ाई रहेगी जो चले आपको पूरा कोरिडूर दिखाते हैं आपको अगा इसी साइड आप देखेंगे तो देखें पूरा किस तरीकी से यह तोड़ फोड अंदर आपको हनमांग गड़ी तक लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि क्या कॉरिडूर में क्या कंस्रेक्शन हो रहा है बहुत सारी घर जो थे इस साइड में वह पीछे हो चुके हैं यानि पहले आगे था यहां पर यह पूरा टूट गया इस साइड में और इस साइड में भी दे देखेंगे तो यहां पर देखें किस तरीके से बिल्डिंग तोड़ हुई है और जब इसकी चोड़ाई ज्यादा हो जाएगी और सारी बिल्डिंग का जो कलर रहेगा एक जैसा रहेगा बनने के बाद और साइज भी सेम रहेगी चलिए दिखाते हैं आपको इसाड़ कि अगर देखेंगे बड़ा सा जो आपको मंदिर दिख रहा है यह प्रैशीन मंदिर है और अगल पगल आप देखेंगे शौप जो था जैसे पहले था उसी तरीके से लगा लिए हैं बट तोड़ फोड के वज़ें से कुछ दूसी तरह दिखता है और यहां पर तोड़ फ आप वाले थे वह पहले से पना तोड़ के एजस्ट कर लिए थे और इस साइड देखेंगे तो हन्मांगड़ी हम पहुंच गए हैं और हन्मांगड़ी का नजारा देखेंगा कुछ इस तरीके से दिखता है इस साइड में और यह प्राशीन मंदिर है हमारे आयोध्या का औ और शौप देखिए किस से तैस नया सुवा पड़ा हुआ है और दिखाते हैं आपको आगे चलके और गए सन्मांगड़ी पर भीड काफी जादा है कि कि वह पर रचस को आपकरा देखेंगा परो करतो है नहीं को मास च visão से दिखता है आपको आपकरा में आपूछिए अचमांगब म कानों कि भार ए्मादवाव पकराद़ी जायो कामजआ नही जाहतला आपको आपकोरा Allah Кол gears CIA झाल झाल कितना ज्यादा बीड़ है और काफी दूदू से स्रधालू आते रहते हैं और दिखें आगे दिखाते हैं आपको भक्ती पत का कंसेक्शन जो हो रहा था और गाइस जो भक्ती पत बन लाए कुछ इस तरीकी से अभी मावला देखिए जो शौप थी इधर साइड में ये पीछ और चलते हैं आपको ऐसा दिखाते हैं अब होगा इसी काफी जब चौड़ी हो जाएगी तो काफी अच्छा लगीगा और भीड जो लगती थी और जाने में दिक्कत होती थी फिर वो जाने को दिक्कत खतम हो जाएगी जब 14 मीटर ये जिसकी चौड़ाई रहेगी रोड़ झाल पास और यहां पर देखेंगा कुछी सरीके से जो नई नई शॉप बन नहीं है क्योंकि आगे थी तो टूट गई है और इस साइड देखेंगे और इस साइड भी काफी शॉप थी तो पीछे हो गई है तो टूटके इस साइड में कि है भी आगे इस लिए दो टेंट कि ले जबुक्त की आगे अधिया निए अगलत को डाकांकि सब्सक्राइड हेए है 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 कर दो आठेंगा ज़िए है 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 ठीक है अधन्या नवडर देखेंगे तो यहां पर नया धर्म शाला वगरा बनना अंदर में इसका रोड दूसरी तरफ से है बट इस तरीखे से इधर से भी रहेगा एक किट और दूसरे साइड से भी रहेगा और देखे कैसे तोड़ फोड हुआ इस साइड में और विदम पानी भरा हुआ इस साइड ओगा इस साइड देखेंगे तो इस साइड जो कंसक्शन हुआ है बहुत बहुत सारे शौप अटे हुए इस साइड में और दिखाते हैं आपको चलते हुए पुरी कॉरिडर का वाद दिखीगा कुछी तरीके से माहल बना परड़ एक लोग का 20 रुपए लगता है परपारिशन तो चलिए और दिखाते हैं आपको इस साइड में तो शौप अगरा इस साइड आप देखेंगे तो कैसे तोड़ फोड मची हुई है और इधर साइड में हमारे लेफ्ट हैंड साइड में और यहां देखें काफी अच्छे-च्छे समान मिलते हैं इस साइड में और यहां पर लॉकर की सुब्दा दी गई है इस वाले में भी पुराना यह कॉरिडूर है अपना जो नया जान नम भूमी पत बन रहा है उसमें भी लॉकर की सुब्दा दी गई हैं बटे अभी शौ और इस साइड देखेगा कंस्रेक्षन कुछी सरीकी से महल बना हुआ है यहां सब पुरानी जो मंदिर थी वो पूरा टोर फोड हुई है और इस साइड आपको दिखाते हैं झाल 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 से आपको सुगात रहे हमारे अभे अमंवांग घुसर सबस्क्राइब कि नए दोस्त बने रहे हैं कैसे आफ टिपंक कि यह बीडियो को आफे लिए को लेंक क्यों तो मिलते है नए और रंफे करें जय स्वीटाइ